नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों आज हम हिंदी की शिक्षण विधियों की बात करेंगे, जो सीटेट एग्ज़ाम 2011 से 2020 के बीच में जितने भी प्रश्न पूछे गए हिंदी भाषा के, उन सभी शिक्षण विधियों के प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो ये है सबसे पहले 26 जून 2011 को जो आयोजित हुआ था वो सीटेट लेवल फर्स्ट का पेपर। तो इसमें जो हिंदी भाषा के प्रश्न पूछे गए थे उनके तथा साथ ही लेवल वन और लेवल टू दोनों के प्रश्न इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। तो आइए शुरू करते हैं 2011 में पूछे गए हिंदी भाषा के शिक्षण विधियों के प्रश्न। तो ये हिंदी का पहला प्रश्न है अपने लिए, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। ऑप्शन है भाषिक नियमों के ज्ञान पर, समय व अवधि पर, समस्याओं के कारणों को सही पहचान पर और उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर। तो ये हिंदी शिक्षण का, हिंदी शिक्षण विधियों का पहला प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर उपचारात्मक शिक्षण की सफलता है जो निर्भर करती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक हैं एकमात्र संसाधन, बी ऑप्शन है साध्य, सी ऑप्शन इसका साधन और डी ऑप्शन। तो भाषा शिक्षण में जो पाठ्य पुस्तक हैं वो एक साधन के रूप में अपना कार्य करती हैं। सी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हिंदी की कक्षा में प्रायः हिंदीतर भाषी बच्चे हिंदी सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना करते हैं क्योंकि वे मन लगाकर हिंदी नहीं सीखते, हिंदी सीखने के प्रति उनमें अरुचि होती है, हिंदी बहुत कठिन भाषा है। और डी ऑप्शन इसका प्रायः हिंदी और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर होता है। तो जो हिंदी नहीं बोलते शुरू से ही उनको हिंदी सीखने में कठिनाइयाँ होती हैं। तो उसका मेन कारण जो है वो ये है कि उनकी जो मातृभाषा है उसमें और हिंदी में की जो संरचना है उसमें काफ़ी अंतर होता है, इसलिए वो हिंदी सीखने में उनको कठिनाइयाँ होती हैं। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहानी सुनाने से, कहानी सुनाने से क्या होता है? फर्स्ट ऑप्शन है बच्चे प्रसन्न होते हैं, बी ऑप्शन है बच्चे कक्षा में एकाग्रचित होकर शांत बैठते हैं, सी ऑप्शन है बच्चे अनुशासित रहते हैं और डी ऑप्शन है बच्चों की कल्पना शक्ति व चिंतन शक्ति का विकास होता है। तो सबसे जो मजबूत उत्तर है इन तीनों में से वो ऑप्शन है डी, इसका करेक्ट आंसर होगा। बच्चों की कल्पना शक्ति और चिंतन शक्ति का विकास होता है। डी ऑप्शन इसका है जो करेक्ट आंसर है। आइए देखते हैं अगले प्रश्न। अगला प्रश्न है इसमें, पिचानवे नंबर प्रश्न, बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? तो लेखन कौशल को जो मूल्यांकन करना है उसके लिए सबसे बेहतर विधि कौन सी है? अपने अनुभवों को लिखना, बी ऑप्शन है श्रुत लेख लिखना, सी ऑप्शन है पाठ आधारित प्रश्नों पर उत्तर लिखना और लास्ट उत्तर है इसमें डी सुंदर लेख का अभ्यास करना। तो लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए जो सबसे बेहतर विधि है वो होती है कि अपने मूल्यांकन को लिखना। ए ऑप्शन इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न छियानवे नंबर प्रश्न है, बोलना कौशल में महत्वपूर्ण है। बोलना कौशल में महत्वपूर्ण है। संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना, स्पष्ट एवं शुद्ध उच्चारण, आलंकारिक भाषा का प्रयोग करना, मधुर वाणी। तो बोलना कौशल में जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि स्थिति के अनुसार अपनी बात को कह सकना। तो ए ऑप्शन इसका जो करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या है? एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या है? तो फर्स्ट ऑप्शन इसका, बच्चों को भाषा सीखने के महत्व से परिचित कराना, बच्चों की भाषा को संचार साधनों के प्रभाव में मुक्त रखना, भाषा संसाधनों का अभाव है, और डी ऑप्शन इसमें बहुभाषी कक्षा के लिए शिक्षण के लिए उचित रणनीतियाँ तय करना। तो एक भाषा शिक्षक के रूप में जो सबसे बड़ी चुनौती है वो ऑप्शन डी हो जाए इसका करेक्ट आंसर, कि बहुभाषी कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीतियाँ तय करना, ये एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? इसमें पूछा गया है कि कौन सा भाषा सिद्धांत के प्रतिकूल है। तो आइए देखते हैं इसके ऑप्शन। ऑप्शन इसमें बच्चे परिवेश से प्राप्त भाषा को ग्रहण करते हुए भाषा प्रयोग में नियम बना सकते हैं, भाषा परिवेश में रहकर अर्जित की जाती है, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में सहायक होता है और व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास शीघ्रता से होता है। तो ये बिल्कुल ही प्रतिकूल है डी ऑप्शन इसका, कि बच्चों को जो व्याकरण के नियम सिखाने से उसकी भाषा विकास शीघ्रता से हो जाती है, ऐसा है जो बिल्कुल ही अलग है ये। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न नंबर निन्यानवे है, एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे? पाठ्यपुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली भांति समझना, बच्चों को व्याकरण सिखाना, स्वयं शुद्ध भाषा प्रयोग करना और बच्चों को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना। तो एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में एक भाषा शिक्षक के रूप में आ, हमें उन सभी बातों में सबसे अधिक महत्व देना चाहिए जो बच्चों को भाषा सीखने के लिए सबसे अधिक है जो उसको अवसर देती हूँ। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बच्चों को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना होगा। तो इन बात का जो हम अधिक महत्व उनको देंगे। अगला प्रश्न है, सौ नंबर प्रश्न, प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? स्पष्टतया आत्मविश्वास के साथ अपनी बात बात कहना, वर्णमाला को क्रम से कंठस्थ करना, ध्वनि संकेत चिन्ह का संबंध बनाना और डी ऑप्शन इसका विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रयोग करना। तो प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का जो मेन उद्देश्य नहीं है वो बी ऑप्शन इसका गलत हो जाएगा। ये इसका भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य नहीं है कि वर्णमाला को क्रम से कंठस्थ करना। कंठस्थ करना है जो कभी भी भाषा का जो उद्देश्य नहीं होता है। अगला प्रश्न है इसमें, गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन उचित है? गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन उचित है? गृह कार्य अभिभावक को व्यस्त रखने का उत्तम साधन है। बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार गृह कार्य दिया जाना चाहिए। गृह कार्य में किए गए कार्य का अभ्यास मात्र है। गृह कार्य देना अत्यावश्यक है। तो सबसे उचित कथन है वो सबसे बढ़िया उत्तर अपना हो जाएगा ऑप्शन बी कि बच्चों की क्षमताओं का ध्यान में रखते हुए और उनके स्तर के अनुसार ही बच्चों को गृह कार्य दिया जाना चाहिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल कौन कौन से, अभिव्यक्ति के कौशल कौन कौन से हैं? तो सुनना बोलना, बोलना लिखना, पढ़ना लिखना और सुनना पढ़ना। तो अभिव्यक्ति की जो कौशल है वो बोलना और लिखना होता है। तो बी ऑप्शन इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 103 नंबर प्रश्न, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो प्राथमिक स्तर के बच्चों की भाषा को शिक्षा के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है वो हमें इसमें से बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है, बच्चे समृद्ध भाषा परिवेश में सहज और स्वतः रूप से भाषा का परिमार्जन कर लेंगे। बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं के साथ विद्यालय जाते हैं। और नेक्स्ट इसमें बच्चों की भाषा संकल्पनाओं और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभास ही भाषा सीखने में सहायक होता है। सुधार के नाम पर की जाने वाली टिप्पणियां व निरर्थक अभ्यास से बच्चों को अरुचि उत्पन्न होती है। तो सी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? तो इसमें ऑप्शन है अपने, विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशलों पर ही बल देना चाहिए। बच्चे केवल सुनना बोलना पढ़ना लिखना कौशल क्रम में से ही सीखते हैं। और सी ऑप्शन इसका भाषा के चारों कौशल कौशल परस्पर अंतर संबंधित हैं और भाषा कौशलों के विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान अधिक जरूरी है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो उचित है? तो भाषा कौशल के रूप में सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो भाषा के चारों कौशल हैं, सुनना बोलना पढ़ना और लिखना, वो चारों एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं। ये इसका जो सही उत्तर हो जाएगा।
प्रश्न नंबर 105, पाठ में दिए गए चित्रों का क्या उद्देश्य है? पाठ में जो चित्र दिए जाते हैं उनका क्या उद्देश्य है? चित्रों को पाठ्यपुस्तक आकर्षक बनाती है, चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते हैं, पाठ्यपुस्तक में चित्र देने का प्रचलन है और चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चित्र जो होते हैं वो अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायक होते हैं। अगला प्रश्न इसका, अब दोस्तों ये सीटेट एग्ज़ाम 2012 में लेवल फर्स्ट में पूछे गए हिंदी भाषा शिक्षण के प्रश्न हम तैयार करेंगे। तो आइए देखते हैं 2012 में हिंदी शिक्षण के पूछे गए शिक्षण विधियों के प्रश्न। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग, इससे क्या होता है? एक से अधिक भाषाओं के प्रयोग करने से कक्षाएं कक्षाएं जटिलताओं को बढ़ाता है, शिक्षकों के लिए गहन समस्या है, संज्ञानात्मक विकास में सहायक हैं और किसी भी एक भाषा में निपुणता में बाधक है। तो एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग करने से ये जो होता है वो संज्ञानात्मक विकास में सहायक होता है। सी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बानवे, दृष्टिबाधित बच्चों को भाषा सिखाते समय उन्हें कक्ष दृष्टिबाधित बच्चों को भाषा सिखाते समय फर्स्ट ऑप्शन इसका उन्हें कक्षा में अलग होना चाहिए ताकि उन पर विशेष ध्यान दिया जा सके, उन्हें विभिन्न भाषिक गतिविधियों में शामिल नहीं करना चाहिए, कम पाठों वाली पाठ्य पुस्तक का निर्माण किया जाना चाहिए और अधिक से अधिक मौखिक भाषा का प्रयोग करना चाहिए। दृष्टिबाधित बच्चों के लिए सबसे बेस्ट जो इस चारों में से उत्तर होगा वो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो दृष्टिबाधित बच्चे हैं और उनको हम भाषा सिखा रहे हैं तो हम अधिक से अधिक मौखिक भाषा का प्रयोग करके उनको सिखाना चाहिए। तो डी ऑप्शन इसका जो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें, प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तकों में किस तरह की रचनाओं को स्थान दिया जाना चाहिए? फर्स्ट है विदेशी साहित्य की रचनाएं, सेकंड है ऐसी रचनाएं जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी हो और उनमें भाषा की अलग अलग छटाएं हो, जो प्रत्यक्ष रूप से मूल्यों पर आधारित हो, और डी ऑप्शन है केवल कहानी और कविताओं से संबंधित हो। तो देखो इसमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो ऐसी रचनाओं को स्थान दिया जाना चाहिए पाठ्य पुस्तकों में प्राथमिक स्तर पर कि जिनमें ऐसी रचनाएं हो जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी हुई, उसके आसपास के वातावरण से जुड़ी हो और उसमें भाषा की जो अलग अलग छटाएँ जुड़ी हुई हो। तो बी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। दोस्तों सीटेट 2012 का जो एग्ज़ाम है वो लेवल फर्स्ट का पेपर हम सोल्व कर रहे हैं, उसमें 29 जनवरी को ये पेपर हुआ था और आने वाला जो पेपर है सीटेट 2020 वाला वो हमारा इकतीस जनवरी को रविवार को होने वाला है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न हम तैयार कर रहे हैं आपके लिए, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक भी कर सकते हैं और अपने मित्रों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अब अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्न में से कौन सा बच्चों का भाषिक क्षमता के आकलन का सबसे उचित तरीका है? तो भाषिक क्षमता के आकलन का सबसे उचित तरीका कौन सा है ये हमें इसमें बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है इसका बादल, आसमान, चिड़िया, बच्चे आदि संज्ञा शब्दों का प्रयोग करते हुए कहानी लिखना, संज्ञा की परिभाषा को पूरा करना, संज्ञा को परिभाषित करना, संज्ञा शब्दों के दो उदाहरण दीजिए। तो सबसे उचित भाषा क्षमता का आकलन करना है हमें, तो सबसे जो चारों ऑप्शन में जो मजबूत उत्तर है अपना वो ऑप्शन ए हो जाएगा कि बादल, आसमान, चिड़िया, बच्चे आदि संज्ञा शब्दों का प्रयोग करते हुए उनसे हमें एक कविता लिखनी है या कहानी लिखनी है। तो ये भाषा शिक्षण का सबसे अच्छा है जो तरीका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पिचानवे नंबर प्रश्न, बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति का विकास करने के लिए सबसे कम प्रभावी तरीका कौन सा है? सबसे कम तो व्याकरण आधारित संरचना अभ्यास करवाना, अपने अनुभवों का वर्णन करना, बातचीत करना या संवाद अदायगी करना। तो सबसे कम जो तरीका है, सबसे कम प्रभावी तरीका वो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका कि व्याकरण आधारित संरचना अभ्यास करवाना सबसे कम प्रभावी तरीका होगा। बाकी मौखिक अभिव्यक्ति के लिए अपने अनुभवों का वर्णन कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं और संवाद अदायगी कर सकते हैं। तो ए ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सबसे कम प्रभावी तरीका ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो प्रश्न नंबर छियानवे है कि कौन सा द्वितीय भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? हम जो सेकंड लैंग्वेज पढ़ते हैं उसका उद्देश्य क्या नहीं हो सकता है? तो विभिन्न क्षेत्रों स्थितियों में हिंदी की विभिन्न प्रयुक्तियों को समझने की योग्यता का विकास करना, हिंदी के व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करना, दैनिक जीवन में हिंदी में समझने तथा बोलने की क्षमता का विकास करना, बोलने की क्षमता के अनुरूप लिखने की क्षमता का विकास करना। दोस्तों ये प्रश्न 2011 वाली सीटेट में भी पूछा गया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं होता है तो वो कंठस्थ करना है जो नहीं होता है, तो बी ऑप्शन इसका है जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है?
तो भाषा के व्याकरण नियम होना ज्ञात होना चाहिए, भाषा पर आधारित प्रश्नोत्तरी होनी चाहिए और भाषा की पाठ्य पुस्तक उसके पास होनी चाहिए और समृद्ध भाषिक वातावरण उसको मिलना चाहिए। तो भाषा सीखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक पूछा इसमें इन्होंने, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन कि भाषा सीखने के लिए उनके पास समृद्ध भाषिक वातावरण होना चाहिए। तो उसको अपने आप ही अपने वातावरण से जो भाषा सीखने में जो जल्दी हो जाएगी। अगला प्रश्न इसमें <clears throat> अट्ठानवे नंबर प्रश्न, हिंदी भाषा का मूल्यांकन करते समय आप सबसे ज़्यादा महत्व किसे देंगे? फर्स्ट ऑप्शन है इसमें सीखने की क्षमता का आकलन, काव्य सौंदर्यीकरण, निबंध लिखने की योग्यता और व्याकरणिक नियम को। तो सबसे अधिक जो महत्व देंगे वो हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए, सीखने की क्षमता का आकलन। इस पर हमको जो सबसे अधिक महत्व देना चाहिए हिंदी भाषा का मूल्यांकन करते समय। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बहुभाषी कक्षा में आप किसे सबसे कम महत्व देंगे? एक बहुभाषी कक्षा में आप सबसे कम महत्व किसको देंगे? विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य को, कक्षा में विभिन्न प्रकार की सामग्री को, कक्षा के बहुभाषिक और बहुसांस्कृतिक संदर्भों के प्रति संवेदनशीलता को और बच्चों को सिखाने सिखाना कि दो भाषाओं के मध्य विद्यमान समानता व अंतर का विश्लेषण कैसे किया जाता है। तो सबसे कम महत्व की बात कही गई है इसमें, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा कि बच्चों को हमें ये नहीं सिखाना है कि दो भाषाओं के मध्य में विद्यमान अंतर और विश्लेषण का अंतर कैसे किया जाता है। हमें तो अधिक से अधिक बाल साहित्य का प्रयोग किया जाना चाहिए, विभिन्न प्रकार की अध्ययन सामग्री का प्रयोग करना चाहिए, बहुभाषिक सांस्कृतिक के प्रति संवेदनशील होना चाहिए। इन सभी बातों का महत्व हमें अधिक देना चाहिए, न कि बच्चों को ये सिखाए कि दो भाषाओं के मध्य समानता और अंतर का विश्लेषण हम कैसे कर सकते हैं। अगला प्रश्न इसमें प्रश्न नंबर सौ, भाषा की पाठ्य पुस्तक का निर्माण करते समय सबसे कम महत्वपूर्ण बिंदु कौन सा है? सबसे कम महत्वपूर्ण अभ्यासों में वैविध्य, पाठों की संख्या, विषय वस्तु में वैविध्य और भाषा की विभिन्न छटाएँ। तो दोस्तों अगर भाषा की पाठ्य पुस्तक का हम निर्माण कर रहे हैं तो उसमें पाठों की संख्या का जो सबसे कम महत्वपूर्ण दिया जाता है, बाकी इन तीनों का महत्वपूर्ण सबसे अधिक ध्यान देना जाना चाहिए। तो सी बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, पाठों की संख्या को हमें ध्यान में नहीं रखना चाहिए, सबसे कम महत्वपूर्ण बिंदु है ये। प्रश्न नंबर एक सौ एक है, बहुभाषिकता। तो बहुभाषिकता क्या है? भाषाई समृद्धि को खतरे में डालती, भाषा सीखने में बाधा उत्पन्न करती है, भाषा सीखने का एक महत्वपूर्ण संसाधन है और भाषा सीखने में बहुत बड़ी बाधा है। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका, कि बहुभाषिकता भाषा सीखने में एक महत्वपूर्ण संसाधन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है भाषा। तो भाषा क्या है? भाषा विद्यालय में ही सीखी जाती है। भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है, सदैव व्याकरण के नियमों का ही अनुगमन करती है और नियमों की जानकारी ही निखरती है। तो भाषा क्या है? भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। बी ऑप्शन जो इसका करेक्ट आंसर होगा। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर 103। बच्चे विद्यालय से आने से पहले, बच्चे विद्यालय आने से पहले अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ आते हैं, कोरी स्लेट होते हैं, भाषा का समुचित उपयोग करने में समर्थ नहीं होते हैं, भाषा के चारों अधिकारों पर अपना पूर्ण अधिकार रखते हैं, भाषा के जो चारों कौशल हैं उन पर अपना पूर्ण अधिकार रखते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ ही बच्चे अपने विद्यालय में आते हैं। ए ऑप्शन है जिसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न इसमें, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? भाषा अर्जन में विभिन्न संकल्पनाएं मातृभाषा में बनती हैं। भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है। भाषा अर्जन सहज और स्वाभाविक होता है, जबकि भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है। और डी ऑप्शन है, सांस्कृतिक विभिन्नता भाषा अर्जन और भाषा अधिगम को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं है ये हमें बताना है। तो भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है, ये ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, सही उत्तर अपना कि ये सही नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में सही है। तो बी ऑप्शन इसका जो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने, मंदिरा पहली कक्षा में पढ़ती हैं और वह मुझे आम बहुत अच्छा लगता है, मैं थक गई आदि वाक्यों का प्रयोग करती हैं। तो मंदिरा क्या कर रही है? मंदिरा केवल सर्वनाम का ही प्रयोग जानती हैं। मंदिरा केवल लिंग की दृष्टि से ही सर्वनाम का समुचित प्रयोग जानती हैं। केवल मैं वाले वाक्य ही बोल सकती हैं या लिंग वचन क्रिया आदि की दृष्टि से सर्वनाम का प्रयोग करना जानती हैं। तो लिंग वचन क्रिया आदि की दृष्टि से मंदिरा है जो सर्वनाम का प्रयोग करना जानती हैं। डी ऑप्शन जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों ये तो चर्चा की हमने 2012 वाले सीटेट पेपर में पूछे गए हिंदी भाषा शिक्षण के प्रश्न। अब हम नेक्स्ट प्रश्नों की ओर चलते हैं। अब दोस्तों हम सीटेट एग्जाम 2012 लेवल टू में पूछे गए हिंदी शिक्षण विधियों के प्रश्न की चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं हम महत्वपूर्ण प्रश्न। तो माधुरी पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करती हैं, इसका यह भाषाई व्यवहार क्या दर्शाता है?
तो माधुरी क्या करती है, कभी कभी वाक्य शब्दों को पुनरावृत्ति करती हैं। तो ये क्या दर्शाता है? वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रही हैं, वह अटक अटक कर ही पढ़ सकती हैं, उसे पढ़ना बिल्कुल नहीं आता है, वह पढ़ने में ज़्यादा समय लेती हैं। तो इसका सही उत्तर आपको पता लग गया होगा, option number A. Option A इसका करेक्ट आंसर है कि माधुरी जो समझ के साथ पढ़ने की कोशिश भी कर रही हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसने पढ़ा, उसने खाया, उसने चीखा जैसे भाषा प्रयोग क्या दर्शाते हैं? नियम का उल्लंघन, संदर्भ की समझ न होना, नियम का कंठस्थ न होना, नियमों का अति सामान्यीकरण। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका नियमों का अति सामान्यीकरण। डी ऑप्शन है जो इसका सही उत्तर है। उसने पढ़ा, उसने खाया, उसने चीखा जैसे भाषा भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? व्याकरण शिक्षण के लिए समय सारणी में अलग से काव्यांशों की व्यवस्था करनी चाहिए। भाषा प्रयोग की अपेक्षा भाषा नियमों को ही महत्व देना चाहिए। बच्चे परिवेश में उपलब्ध भाषिक प्रयोग के आधार पर स्वयं भाषा के नियम बनाने की क्षमता रखते हैं। और डी ऑप्शन इसमें व्याकरण शिक्षण अत्यंत आवश्यक है। तो व्याकरण शिक्षण के संदर्भ में पूछा गया तो करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा, व्याकरण शिक्षण अत्यंत आवश्यक है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा की पाठ्य पुस्तक में ऐसे पाठ रखे जाएं जो केवल व्याकरणिक नियमों का ही अभ्यास कराते हैं, अत्यंत छोटे हों, सरल भाषा से युक्त हो और बच्चों के परिवेश से जुड़े हों। दोस्तों अब तक हमने तीन पेपर सोल्व कर लिए, लेकिन प्रश्न अब रिपीट होना शुरू हो गए हैं। यानी कि सीटेट में भी प्रश्न बार बार जो रिपीट होते हैं, ये प्रश्न पिछले दोनों पेपर में पूछा था तो ये वापस पूछा गया है। तो पाठ्य पुस्तक में ऐसे पाठ रखे जाने चाहिए जो बच्चे के परिवेश से जुड़ी हुई हो। तो डी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में मौजूद बहुभाषिकता, ये बहुभाषिकता से संबंधित प्रश्न पूछा गया है इसमें कि बच्चों को लक्ष्य भाषा सीखने के लिए हतोत्साहित करती हैं, शिक्षक के लिए एक जटिल और कठोर चुनौती है और भाषा शिक्षण में ये बाधक होती हैं और बहुभाषिकता भाषा शिक्षण में एक संसाधन है के रूप में प्रयुक्त हो सकती है। तो ये प्रश्न पिछले पेपर में भी पूछा था, ये वापस इसमें भी पूछ लिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि भाषा जो बहुभाषिकता है वो भाषा शिक्षण में एक संसाधन के रूप में प्रयुक्त हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीटेट ये पेपर जो उनतीस जनवरी को हुआ था, लेवल टू का पेपर ये हम सोल्व कर रहे हैं, हिंदी भाषा शिक्षण की विधियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी सीखने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो फर्स्ट ऑप्शन है मानक हिंदी लिखने में निपुणता प्राप्त करना, हिंदी और अपनी मातृभाषा में अंतर को स्पष्ट करना, हिंदी के व्याकरण पर अधिकार प्राप्त करना, दैनिक जीवन में हिंदी को समझने और बोलने की क्षमता को विकास करना। तो द्वितीय भाषा के रूप में, सेकंड लैंग्वेज के रूप में हिंदी सीखने का मुख्य उद्देश्य ये है कि हिंदी और अपनी मातृभाषा में अंतर को स्पष्ट कर सकना। बी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर होगा। सॉरी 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 इक्यावन का जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर डी होगा, दैनिक जीवन में हिंदी में समझने और बोलने की क्षमता का विकास करना। प्रश्न नंबर बावन है इसमें, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? तो ए ऑप्शन इसका सही रूप से समझना, बी ऑप्शन इसका व्याकरण के नियमों को रटना, सी ऑप्शन है निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सर्जनशील प्रयोग, और डी ऑप्शन है इसमें दूसरों के अनुभवों के से जुड़ पाना और संदर्भों में चीज़ों को समझना। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य व्याकरण के नियमों को रटना नहीं है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ऊपर वाला प्रश्न भी इसमें ये कंठस्थ करने से संबंधित है, इसलिए इसमें ये ऑप्शन है जो गलत हो जाएगा। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। प्रश्न नंबर तिरपन, तिरपन नंबर प्रश्न है, सपना अपनी कक्षा के बच्चों को मौखिक अभिव्यक्ति के अवसर देने के लिए अनेक क्रियाकलाप करती हैं। आप निम्नलिखित में से ज़्यादा प्रभावी किसे मानते हैं? विभिन्न परिस्थितियों में संवाद अदायगी करना, शब्दों को ज़ोर ज़ोर से बोलना, कहानी को बोलकर पढ़ना, समाचार पत्र का वाचन करना। तो मौखिक अभिव्यक्ति वाला प्रश्न पहले भी आ चुका है, संवाद अदायगी वाला प्रश्न इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन इसका जो करेक्ट आंसर है। प्रश्न नंबर चौपन, सुहेल एक साल पहले असम से पंजाब आया है। वह हिंदी भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियां करता है। एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे? फर्स्ट ऑप्शन इसका, उससे एक घंटा रोज हिंदी भाषा के शब्द बोलने का अभ्यास कराना चाहिए। सुहेल को भाषा प्रयोग की अधिकाधिक अवसर व प्रोत्साहन देना चाहिए। सुहेल को बार बार उसकी त्रुटियों के बारे में बताना चाहिए और सुहेल को अपनी मातृभाषा का प्रभाव लक्ष्य भाषा पर नहीं पड़ने देना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर और उसको प्रोत्साहित देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा के संदर्भ में निदानात्मक परीक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन है हमारे पास में ये।
प्रोन्नत करना, बच्चों की विभिन्न श्रेणियों में विभक्त करना और बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान करना। निदानात्मक परीक्षण का मुख्य उद्देश्य यही होता है कि कठिनाइयों का जो कारण होते हैं उनकी पहचान करना। डी ऑप्शन इस जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर छप्पन, भाषा के सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? बच्चों को सीखने की प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को अपनाना, अगली कक्षा में प्रोन्नत करने हेतु साक्ष्य जुटाना, और बच्चों की त्रुटियों का पहचान करना, मूल्यांकन की परंपरा का निर्वाह करना। तो भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य ये होता है कि बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को अपनाना। ए ऑप्शन है जो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। प्रश्न नंबर सत्तावन, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः निर्भर करती है। उपचारात्मक शिक्षण की सफलता तो बच्चों की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर, बच्चों की भाषागत त्रुटियों की सूची बनाने पर, समस्याओं की पहचान पर, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। तो उपचारात्मक शिक्षण की सफलता जो निर्भर करती है वो समस्याओं की पहचान पर निर्भर करती है। सी ऑप्शन है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठावन, उच्च कक्षाओं में, तो उच्च कक्षाओं में क्या होता है? साहित्य साध्य है और भाषा कौशल साधन होता है। केवल छंद अलंकारों को समझने का ही प्रयास करना भाषा शिक्षण का उद्देश्य है। भाषा कौशल साध्य है और साधन है साहित्य, और भाषा की पाठ्य पुस्तक अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो उच्च कक्षाओं में क्या होता है कि भाषा कौशल जो होता है वो एक साध्य होता है और साहित्य अपना है जो साधन होता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम इसमें। प्रश्न नंबर उनसाठ, भाषा अर्जन होता है। भाषा अर्जन शिक्षक की आवश्यक उपस्थिति की मांग करता है। भाषा की कक्षा में ही संभव है, सहज और स्वाभाविक होता है, प्रयासपूर्ण होता है। तो दोस्तों भाषा अर्जन जो होती है वो सहज और स्वाभाविक होता है। बी डी सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सहज और स्वाभाविक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर साठ, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण की प्रक्रिया में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। ए ऑप्शन है पाठ्य पुस्तक में दिए गए साहित्यिक अंशों का विस्तृत व्याख्या, बी ऑप्शन इसका पठन कौशलों पर अधिक बल देना, सी ऑप्शन इसमें पाठों के शब्दों का अर्थ जानने के लिए शब्दकोश का प्रयोग करना, और डी ऑप्शन है समाचार पत्र पत्रिकाओं या अन्य भाषिक सामग्री में कहीं कही गई बात के निहितार्थ सोच और सरोकार की पहचान करना। तो प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण की प्रक्रिया में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है डी ऑप्शन।
समाचार पत्र पत्रिकाओं और अन्य भाषिक सामग्री में कही गई बात में निहितार्थ सोच और सरोकार की पहचान करना। तो दोस्तों ये थे सीटेट 2012 में पूछे गए लेवल टू के प्रश्न। दोस्तों वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम नेक्स्ट प्रश्न की चर्चा अगले पार्ट में करेंगे। यानी कि इसमें हमने सीटेट 2011 और 2012 में पूछे गए प्रश्नों की चर्चा की थी। नेक्स्ट जो 2013 और 14 से आगे के प्रश्न हैं वो हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। और नेक्स्ट पार्ट जल्द ही मैं अपलोड करूंगा, आप चैनल के साथ बने रहिए। इसके साथ ही इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल Shri Ram Classes के नाम से वहाँ से आपको मिल जाएगी, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, साथ ही आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट ज़रूर करें। जल्दी ही मिलते हैं ने, नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।